हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम ITI प्रशिक्षण अधिकारी भर्ती 2020 की संभावित दिनांक, इसका सिलेबस एवं इसकी संपूर्ण भर्ती प्रक्रिया के बारे में जानेंगे। हमने पिछले वीडियो में ITI प्रशिक्षण अधिकारी के प्रीवियस ईयर के पेपर के बारे में जाना था। अगर आपने पिछला वाला वीडियो नहीं देखा है तो कृपया डिस्क्रिप्शन पर दी हुई लिंक पर जाकर देख सकते हैं। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो कृपया चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एवं बेल आइकन को दबाएं, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे, क्योंकि आगे मैं इसी तरह के नॉलेजेबल एवं इंटरेस्टिंग वीडियो लेकर आता रहूंगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। सर्वप्रथम हमें पीबी यानी प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड की वेबसाइट पर जाना है। इसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर भी दे दी है। इसमें हम देखेंगे कुछ इस तरह का पेज खुलेगा। इसके लेफ्ट साइड में फॉर कैंडिडेट दिया हुआ है। फॉर कैंडिडेट के नीचे एग्जाम शेड्यूल पर हम क्लिक करेंगे। हम देखेंगे कि कुछ इस तरह का पेज खुलेगा। इसमें 2007 से लेकर 2020 तक के एग्जामिनेशन शेड्यूल दिए हुए हैं। उसके हम नीचे जाएंगे, वहाँ लिखा है टेंटेटिव डेट्स यानी संभावित डेट। 2020 की यहाँ पर संभावित डेट दी हुई है। उसको हम स्क्रॉल करेंगे, उसमें हम देखेंगे कि 2020 की कुछ संभावित तिथियां दी हुई हैं। इसमें हम देखेंगे चौथे नंबर पर मंथ अक्टूबर 2020 की संभावित वैकेंसी दी हुई है। इसमें कौशल विकास संचालनालय ITI training officer recruitment test exam type की हम बात करें तो इसे कंबाइंड रिक्रूटमेंट टेस्ट के नाम से भी जाना जाता है। इसकी टेंटेटिव एग्जाम डेट 17 से 20 अक्टूबर 2020 है। ये वैकेंसी मंथ अक्टूबर में आने वाली है। जो भी कैंडिडेट ITI प्रशिक्षण अधिकारी की पोस्ट के लिए तैयारी करना चाहते हैं तो वो आज से ही इसकी तैयारी स्टार्ट कर दें। इसके बाद हम इसका सिलेबस, इसमें कौन-कौन से लोग अप्लाई कर सकते हैं, एज एवं इसके पे स्केल के बारे में जानेंगे। ये हम 2016 का नोटिफिकेशन देख रहे हैं, जिसे पीईबी यानी प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड ने कराया था। इसकी ऑफिशियली वेबसाइट की हम बात करें तो इसकी ऑफिशियली वेबसाइट है W W W dot Vyapam dot N I C dot in तथा W W W dot P E B dot M P dot G O V dot in. इस पर आप स्वयं ही चेक कर सकते हैं। इसमें पेपर का समय दो घंटे का था, इसमें हम देख सकते हैं। इसमें 50% पद डिग्री एवं डिप्लोमा वालों के लिए थे एवं 50% पद ITI वालों के लिए। इसका हम पे स्केल देखेंगे। इसका पे स्केल सिक्स्थ पे के हिसाब से तिरानवे सौ से चौंतीस आठ सौ प्लस बत्तीस सौ ग्रेड पे था। इसकी हम आयु देखेंगे। इसके लिए आयु न्यूनतम 18 वर्ष थी। अब हम इसके सिलेबस के बारे में जानेंगे।
इसके लिए 100 क्वेश्चन थे, 75 क्वेश्चन जो थे वो ट्रेड से संबंधित थे और 25 क्वेश्चन विज्ञान एवं गणित, सामान्य ज्ञान, तार्किक ज्ञान एवं बेसिक कंप्यूटर से थे। इसमें 2 घंटे का पेपर था। इसमें किसी भी प्रकार की माइनस मार्किंग नहीं थी।